दोस्तों, प्रत्येक दिन चार से पाँच बादाम खाने से हमारा शरीर अनेक बीमारियों से दूर रहता है, साथ ही साथ हमारे शरीर को ताकत भी मिलती है। बादाम में पाए जाने वाले मिनरल्स, विटामिन्स और फाइबर हमें अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से बचाते रहते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बादाम खाने के स्वास्थ्यवर्धक फायदों के बारे में, बादाम खाने का सही समय क्या है और बादाम को कैसे खाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आपसे हमारा एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे हम जब नई वीडियोस अपलोड करें तो आप उसकी नोटिफिकेशन पा सकें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं बादाम खाने का सही समय क्या है। वैसे तो बादाम को किसी भी समय खाया जा सकता है, लेकिन दोस्तों बादाम खाने का सबसे अच्छा समय सुबह का समय होता है। रात भर भीगे हुए बादाम का सुबह के समय एक गिलास पानी के साथ सेवन करना सबसे अच्छा माना जाता है। दोस्तों, आप जब भी बादाम खाना शुरू करें तो चार से पाँच बादाम से शुरुआत करें। दस से पंद्रह दिनों के बाद आप बादाम की तादाद को दस से बारह कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान देना है कि आप 24 घंटे में 12 बादाम से ज़्यादा का सेवन ना करें, वरना आपको फ़ायदे की जगह पे नुकसान भी हो सकता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं प्रत्येक दिन चार से पाँच बादाम खाने के स्वास्थ्यवर्धक फ़ायदों के बारे में। शरीर को शक्ति देता है। बादाम में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें प्रोटीन, मिनरल्स और फाइबर आदि पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। ये सभी पोषक तत्व शरीर को भरपूर मात्रा में ऊर्जा और शक्ति प्रदान करते हैं। सुबह के समय बादाम के साथ दूध का सेवन करने से शरीर को भरपूर मात्रा में शक्ति मिलती है। दिल को बनाए सेहतमंद। दोस्तों, बादाम हमारे दिल को सेहतमंद बनाए रखने का काम करता है। शोध में यह बात सामने आई है कि सप्ताह में पाँच दिन बादाम का सेवन करने वाले लोगों में सामान्य लोगों की अपेक्षा हार्ट अटैक का खतरा पचास फीसदी तक कम हो जाता है। बादाम में मौजूद विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है। यह दिल को बीमारियों से दूर रख करके उसे सेहतमंद बनाए रखने में मदद करता है। दिमाग को तेज करने में मददगार। दोस्तों, दिमाग को तेज करने के लिए बादाम को काफ़ी उपयोगी माना जाता है। बादाम का सेवन करने से अल्जाइमर तथा अन्य मानसिक संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। रोजाना सुबह के समय चार से पाँच भीगा हुआ बादाम खाने से दिमाग तेज होता है। रक्त संचार को सुचारू रूप से बनाए रखता है। दोस्तों, बादाम में पोटेशियम की मात्रा काफ़ी अधिक होती है, जबकि सोडियम की मात्रा काफ़ी कम होती है, जो कि हमारे शरीर में रक्त के संचार को सुचारू रूप से बनाए रखने में मददगार होता है, जिससे हमारे शरीर के सभी अंग सामान्य रूप से कार्य करते रहते हैं। हड्डियों को मजबूत बनाता है। दोस्तों, बादाम में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए ज़रूरी होता है, इसलिए बादाम का सेवन करने वाले लोगों में हड्डियों की बीमारी का खतरा बहुत कम हो जाता है। इसके साथ ही साथ कैल्शियम दांतों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। यह दांतों को मजबूत बनाए रखने में भी मदद करता है। बालों को स्वस्थ बनाता है। बादाम का तेल बालों की सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। यह बालों का गिरना, डैंड्रफ तथा असमय सफ़ेद होना रोकता है। इसके साथ ही यह बालों की जड़ों को मजबूत बनाने का भी काम करता है। साथ ही साथ यह बालों को चमकदार और घना भी बनाता है।
शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। दोस्तों, डायबिटीज़ मरीजों के लिए बादाम का सेवन रामबाण का कार्य करता है। इसमें वसा, प्रोटीन और फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि मधुमेह रोगियों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। प्रत्येक दिन सुबह के समय चार से पाँच भीगा हुआ बादाम का सेवन करने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। सिर की त्वचा के लिए फ़ायदेमंद। धूल, मिट्टी और गर्मी से हमारी सिर की त्वचा पर काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है। इसके साथ ही बालों को संवारने में इस्तेमाल होने वाले उत्पाद भी सिर की त्वचा को नुकसान पहुंचाते हैं। प्रत्येक दिन बादाम का सेवन करने से तथा बादाम का तेल सिर में लगाने से सिर की त्वचा की कोशिकाओं को पोषण मिलता है, जो कि उन्हें स्वस्थ बनाए रखने में मददगार होती हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए तथा हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends.